हर्याना के कैथल के गुहला के समाज से भी राजकुमार उर्फ राजू चित्रा ने राजनीति के छेत्र में अपने कदम रखते हुए आने वाले 2019 के विधान सभा के चुनाओं में अजाद उमेदवार के रूप में मैदान में उतरने गैलान किया है चित्रा ने मंगलबार को मीडिया कलब कैथल में पत्रकार वारता की है जिसमें वे चिला के पत्रकारों से रूपर हुए राजकुमार चीतरा ने प्रेसवारता में बताया है कि पिछले 20 वर्सों से किसी भी पार्टी ने गोहला के संपुन विकास के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाए है जिस कारण से सिवन वो उसके आसपास के छेत्र अभी भी मूलभुत सुविधाओं से बंचित है इसी कड़ी में उन्होंने चुनाव लड़ने का निरने लिया है चितरा ने ये भी बताया है कि गोहला चेत्र में जो भी विधायक बने हैं उनके दोरा की गई गोसनाएं केवल कागजों तक ही सिमट कर रहे गई है जबकि इन गोसनाओं का धरातल पर कोई काम नहीं हुआ है चितरा ने बताया कि गोहला विधानसवा चुनाओं में एहम योगदान देने वाले सिवन छेत्र में आज तक बस टेंड और पार्क तक कि सुविधा नहीं उपलप्त कराई गई है उन्होंने ये भी कहा कि अभी वे किसी भी राजनितिक पार्टी से नहीं जुडेंगे इस चुनाओं को गरीब लोगों की सहायता और उनकी समस्याओं को अपना एजेंडा बना कर अजाद उमिदवार की रुप में मैदान में उतरेंगे हर बार अधिकतर उमिदवार लोगों को जातियों वो धर्म के अधार पर माटकर भोले भाले लोगों से वोट लेने का कारे करते हैं अंत में चित्रा ने सभी पत्रकारों का भार प्रकट किया और इस मौके पर अली हसन, राजिंदर सिंग, लव चित्रा, मनोज कतूरिया सहीत अन्य लोग मौजूद रहे मेरे पैत्रिक गाम में आ गया हूँ, यहां पर रहने के लिए, यहां पर सब कुछ करने के लिए, और माफी भी में चाहूँगा थोड़ा साथ लेट हो गया किसी कानवन सर, यह आदा घंडा लेट है हमारी पीसी, तो सब कुछ अच्छा है, मेरा यह अजेंड़ा है सर मैं मेरा जो पैत्रिक गाम है सीवन, और मेरा जो हलका पड़ता है गूला विधान सबा, मैं वहां से 2019 के अंदर इलेक्शन लगने के लिए मेरा मूड है, और मैं अपने पैत्रिक गाम को आगे बनाना चाहता हूँ, उसका कारण यह है कि सर की बीस बाइस साल से, बीस बाइस साल से मेरे गाम के अंदर कोई भी आदमी विधायक नहीं बन पाया, एक बार वहां पे विधायक बने थे, उसके बाद बीस साल हो गए है, मेरे गाम से कोई भी बंदा विधायक नहीं बन पाया, मेरी सीट जरव है, ऐसी सीट है मेरी, गुहलाल के से, यहां से सबी लोग आपना हम आपके साथ हैं, तो सर मैंने अपना एक लिया है कि मैं पूरे मेरे गांद के लिए, मेरे पूरा बूला हलका विधान साबा के लिए और मेरे जो भी मेरे रिच्ट हैं, लैसनिंग पूरे हर्याना के लिए मैंसर यह कारह करने जा कौई बी चूज नहीं की है अभी कोई भी पार्टी वैसे मेरे को काफी जंग से कोल आ रहे हैं मुझे अभी दो तिन मिने मुझे कोई पार्टी जोईन भी नहीं करनी है मैं अपना द्रहातल पे काम करूँगा मैं अपना एक मेरा ग्राउंड बनाऊंगा जो जो सुविधाए जो चीज का भी गाम में नहीं हो पाई मैं वो करूँगा हजारो क्रोडों रुपया हजारो क्रोडों रुपया जीला कैथल के लिए बूला हलके के लिए आता है सर वो पैसा आते नहीं कहां चला जाता है काउचों में कुछ होता है कोई आवाज मिन उठा सकता तो मेरा मेरा यह अब की बाध रिच्च है कि मैं मेरे मेरे पूरा मेंने अपना मूर मनाया है कि मैं अपकी बार एलेक्शन लड़ूँ गा और बच्पन में शायद मैं यह कुछ कुछ सपने मैं जब यहां से गया था शायद मेरे पास पढ़ने के लिए भी पैसे नहीं थे हर्याना के कैथल समनुज मलिक की रिपोर्ट कि रिपोर्ट